जहें दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है, वो है क्लास 8 का एकसराइस 11.2 का कोशियन नुम्बर 10, तो क्या है कोशियन नुम्बर 10, सबसे पहले तो हम लोग इसको रेट करते हैं, तो कोशियन नुम्र 10, यहां पर दिया हुआ है, एक पेंटागोनल शेट पार्क है, इन द फिगर, जिसका फिगर यहां पर दिया हुआ है, एक पेंटागोनल शेट पार्क है, इन द फिगर, जिसका फिगर यहां पर दिया हुआ है, पर फॉइंडिंड इस एर्या, अपोनल इसका एर्या फाइंड करने के लिए जोती और कविता ने इस फिगर कूट इवाइट रिग तो अलग अलग तरीकों से, हमें इस पार्क का एरिया फाइंड करना है यूजिंग बोथ वेज दोनों ही तरीकों से जोती वाले तरीके से भी और कविता वाले तरीके से भी तो आईए देरी ना करते हुए हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं कि कैसे हम यह खोश है करेंगे तो अगरा सबसक्राइब बात करें जोती के लिए जोती का प्लिगन है इसमें क्या है तो यह कुछ इस तरीके कहां जोती प्लिगन है कि ये अब इसमें दिया क्या हुआ है तो इसमें यहां पर जो इस में इसमें तो इसमें दिया हुआ है और जो टोटल हाइट है यहां से लेकर के यह है थार्टी मीटर है तो हमें इसका और जोती है इसे डिवाइड कर दिया है तो हमें इसका एक करना है तो कैसे करेंगे इसका एक कि तो यह जो दिया हुआ है हम देक्REAM कर सकते हैं किसे कुछ इस तारिके का है इसमें उना सेफ है और यहां यहां पर यह इल्हेड है है क्योंकि यह जब 50 है यह भी 50 नहीं 50 है तो यहां से पर्पेंडिकुलर्ड रहोगा तो यह जो होगा यह टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड हो जाएंगे तो अगर हम इस वाले तो हम यहां से इसका इर्या फाइंड करते हैं तो क्या होगा एरिया तो हम जानते हैं अब यहां से हमें सबसे पहले चाहिए क्या जो एरिया होता है तो एरिया एक तो यहां पर है तो इस फिगर में हमें क्या क्या होगा है अब है जो पी वान हो कितना है और जो पीटू है यह तीनों चीजिए अगर में पता हों कि समय इस्टे पेजिंग कर सकते हैं तो हम पर हाइट क्या होगी तो हम एक कोश्चन में दिया हुआ है कि यह पूरा डिस्टेंस है वह 15 मीटर है और यह पार्ट में तो यह क्या हो जाएगा यह हो जाएगा 15 प्लस पीटू क्या है प्लस पीटू यह पूरा हाइट है जो कि 30 मिटर दिया हुआ है तो यह 30 मिटर अब हम लोग इसे लिख सकते हैं 51 जा 15 अपन 4 और यह मिटर इंटू इन दोनों को एड करेंगे तो यह हो जाएगा 45 मिटर अब हम अगर इसे मल्टिप्लाई कर दें तो यह हो जाएगा 15 5 जा 75 क्यारी आया 7 15 4 जा 60 प्लस 7 तो यह 675 अपन 4 मिटर स्कॉर यह इसी को अगर हम डेजिमन होना चाहिए तो क्या है तो 675 को डिवाइड कर देते हैं 4 से तो 4 बन जा 4 और यह 2 पर यह 7 आ गया नीचे तो 4 6 जा 24 अब माइनस करेंगे तो यह 3 नीचे यह क्रॉस अब यहां पर आ गया 5 तो 48 जा 32 और यह क्रॉस 5 माइनस 2 3 अब डेसिमल लगाएंगे तो यह 0 तो 47 जा 28 और यह आ गया माइनस करने पर 10 माइनस 8 2 और 3 माइनस तो यह हो जाएगा 2 माइनस 2 कैंसल अब यहां से जिरो एक आएगा तो 45 जा 20 तो यहां से यह हो गया कट तो हमारे जांतर है वह क्या होगा वह होगा 168.75 मीटर स्क्राइब तो यह हमारा इस एक ट्रेपेजियम का एरिया होगा अब अगर हमें इस पूरे फिल्ड का एरिया फाइंड करना है तो क्या होगा तो एरिया ओफ पेंटा गॉन इस इक ट्रेपेजियम इसमें टू से मल्टिप्लाई करते हैं तो टू इन्टू 168.75 मीटर स्क्राइब तो यह क्या हो जाएगा अब हमें क्या करना है है अब हम फाइंड करेंगे यही चीज़ कविता के डाइग्राम से तो इसका मैंठड क्या होगा तो वह भी देखते हैं जो कविता का डाइग्राम है अगर उसे ड्रॉ करें तेन कि यह भी 15 मीटर यह है यह वह 15 मीटर यह दूटल है वह थिर्टी मीटर है और इसको डिवाइड कर दिया है two equal parts में और इसे divided कर दिया है two parts में एक triangle औरे की square में इसका naming कर देते हैं A, B, C, D और E तो area of trapezium क्या होगा तो लिखेंगे area of trapegium is equal to area of triangle ABE, ABE plus area of square EBCD, so EBCD, so तो क्या होगा, area of triangle ABE, तो यह होगा, 1 by 2 into base, बेस क्या है, तो यह 15 meter into height क्या है, तो यह जो height है total, वो है 30, और इसमें से 15 minus करतेंगे, तो यह हो जाएगा 15, तो यह भी होगा, 15 meter, प्लस, अब area of square क्या होगा, तो वो होगता है side square, मतलब 15 meter क्या whole square, अब इसे add करते हैं, तो यह क् जब हम इसे add करेंगे, तो यह 15 से 15 multiply करेंगे, तो 225 meter square divided by 2, प्लस, यहाँ पर जब add करेंगे, तो यह क्या हो जाएगा, यह होगा, 15 into 15, 225 meter square, अब इन दोनों को जब add करेंगे, तो यह क्या होगा, यह होगा, 225 meter square, प्लस, यह हो जाएगा, 2 into 225 meter square, divided by 2, अब हम अगर इसे एड करें तो ये क्या हो जाएगा यह होगा 225 मीटर इसक्वेर प्लस इसमें मल्टिप्लाइएगा जो 25 z10 कहा हैं 2 तूजा 4 प्लस 1 5 तूजा 4 अब ओन 2 तो यह क्या होगा अब यहां से देखते हैं, तो 5 और 0 यह होगा, 5, 2 प्लस 5, 7, 2 प्लस 4, 6, 175 divided by 2, तो अगर हम लोग इसे अब डिवाइड करते हैं, तो यह क्या हैगा, तो देखें, तो 2, 3 जा 6, और यहां पे 2, 3 जा 6, 2, 2, 7 जा 14, और 2, 5 जा 10, तो यह होगा, पर 337.5 मीटर स्क्राइड और अगर हम लोग यहां से नोटिस करें, तो यह 337.5 मीटर स्क्राइड दोनों सेम हैं, तो इस तरीके से हम लोग जोती और कविता के डाइग्रांड से एरिया फाइंड कर सकते हैं, तो यह हमारा कॉश्चन सॉल्व हो गया है, आएवा मैं दिखते हैं कि कैसे सॉल्व गया, क्या हमें बोला था, कि यह जोती और कविता ने तो अलग अलग तरीके बनाया है, इसे सॉल्व करने के लिए इस पेंटागोन जो पार्क का फिगर है, उसका हमें एरिया फाइंड क का मिला और सीम यहीं ट्रेपेजियम नीचे भी मिला, तो हम क्या करेंगे, इसका इरिया फाइंड करके टू से मल्टिप्लाइ कर देंगे, तो हम इन दोनों का एज्याम मिल जाएगा, तो हम यहां पे क्या होगा देखें, और जो चीज डाइग्राम, एरिया पेल्टागोन इन दो to area of trapezium, ए बी सी, डी, अलाँ टू एरिया प्रवा फ्राइल हो तक हाइब एशं और पर पैरलेट को साई तो हीट आपंड हाइट क्या होगा, तो अगर हम sä Papad opportunities करें यह खों डीर, यह जो दिया होगा है, यह में 15th, सब्सक्राइब वाई तो यहां पर यहां प्रनाइब दूसरा बाइल करने मीटर हो तो यहां पर है वह 15 इंट्र आप पेड़ पनाइब मुझे मुझे खर्ट तो यह हैंसे हमारा आप नोस्ते मिलिः और वे उन्मिटा कैने तो इस व्यद्र कर importa करें एक A, B, C, D, और यह E, तो अब क्या होगा कविता का फिगर में, तो now for कविताव diagram, area of pentagon, area of pentagon क्या होगा, अगर इस triangle का और इस square का area add कर जाएं, तो area of triangle A, B, E, plus area of square B, C, D, E, area of triangle क्या होता है, 1 by 2 base into height, plus area of square क्या होता है, side square, यहां पर base क्या होगा है, इस triangle का, तो जो base होगा होगा, और यह दिया होगा है, 15 meter, तो यहां से यह 15 meter into height क्या होगा, तो यह जो height होगा, इस triangle का होगा, अगर हम यहां से notice करें, तो यह पूरा क्या है, 30 meter, और यह जो height दिया होग तो मchnetर में इसमें से एकना तो यह हो आगा 15M यहीच ही मिते ऒिक Balance रापप्ट। कि अब है जो जाएंगे तो हो जाएगा 5725 अपकोन 2 mirror 125 25 वित्यश्वर जॉप करेंगे तो 225 tava सब्सक्राइब और इसी जब सॉल्ट करें तो 675 बाइटू मीटर स्क्राइब जिसका वेल्य होगा 307.5 मिटर स्क्राइब और यहां पर हम उसी जो दिया हुआ अगर आपको कुछ डाउट है तो कमेंट करके मुझे बताइए